Hey guys, welcome back to another new video. आप सबका स्वागत है 7week LawGuru channel पे। तो आज के वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं Cheating. प्रीवियस वीडियो में मैंने आप लोग को किडनैपिंग पढ़ाया था। अगर आपने वो वाला वीडियो नहीं देखा है तो जाके आप देख लो, मैं उसका लिंक आई बटन में दे दूंगा। और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब आप कर दो ताकि आपको और भी IPC से रिलेटेड वीडियोस मिलते रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो को। तो सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे definition of cheating. तो Cheating जो है ये कौन से सेक्शन में डिफाइन किया गया है IPC में? ये section 415 में डिफाइन किया गया है of the Indian Penal Code IPC। ये सेक्शन क्या कहता है? ये सेक्शन कहता है whoever by deceiving any person fraudulently or dishonestly induces the person so deceived to deliver any property to any person or to consent that any person shall retain any property or intentionally induces the person so deceived to do or omit to do anything which he would not do or omit if he were not so deceived, and which act or omission causes or is likely to cause damage or harm to that person in body, mind, reputation or property is said to cheat. इतना बड़ा definition है, तो इसका सिंपल सा मतलब आता है कोई भी आदमी जो दूसरे आदमी को डिसीव करता है बाय वे ऑफ फ्रॉड या फिर उसको डिसऑनेस्टली इंड्यूस करता है कि तुम ये प्रॉपर्टी मेरे को डिलीवर करो, या फिर और to consent that any person, कोई भी आदमी उस प्रॉपर्टी को रिटेन करे या फिर उसको इंटेंशनली इंड्यूस करता है। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल बताता हूँ। एग्जांपल ये है कि आप किसी दुकान पे जाते हो गणेश जी का मूर्ति खरीदने के लिए, तो दुकान वाला आपको बोलता है ये वाला आप मूर्ति ले जाओ, ज़्यादा प्राइस में आपको बेचता है ये, ये बोल के कि ये बहुत साल पुराना मूर्ति है। आप खरीद लेते हो, बाद में आपको पता चलता है कि ये बहुत साल पुराना नहीं, ये तो कॉमन मूर्ति, ये तो हर जगह आपको आ, कम में मिल जाएगा। तो ये आप सोचोगे मेरे साथ Cheating हुआ है, क्योंकि उसने फ्रॉडुलेंटली आपको कोई भी एक प्रॉपर्टी डिलीवर कर दिया है जो आप अगर यूजुअली अगर जाते तो आप नहीं लेते। अगर आप यूजुअली आप खरीदने जाते मूर्ति दूसरे दुकान पे तो वो सब सुन के तो शायद आप लेते नहीं, आप कम दाम वाले में ही ले लेते। पर उसके वो जो बोला उसको डिन, उसने डिसऑनेस्ट इंटेंशन के साथ आपको इंड्यूस किया कि आप ये खरीदो, तो उसको हम लोग कहते हैं Cheating. जिससे क्या होता है, किस पे डैमेज आता है या फिर किसको हार्म होता है, to the person in body, mind, reputation और प्रॉपर्टी। तो जब मैं आपको ऑफेंसेस अगेंस्ट प्रॉपर्टी पढ़ा रहा था, जैसे कि थेफ्ट हो, एक्सटॉर्शन हो, रॉबरी हो, डकैती हो, तो ये सब में आप देखोगे कि सारा जो ऑफेंस है ये रिलेटेड टू प्रॉपर्टी है। सिर्फ यही एक तो आपको लगेगा कि बॉडी, माइंड, रेपुटेशन ये तीन वर्ड कहाँ से आ गए। तो Cheating का बहुत वाइड मीनिंग आ जाता है। ओके, अब हम लोग बढ़ेंगे एक और दो इलस्ट्रेशन पे। A by falsely pretending to be in the civil service. A falsely pretend करता है, वो बोलता है कि मैं सिविल सर्विस में हूं, जो एक्चुअली में वो है नहीं। वो जेड को डिसीव करता है intentionally and thus dishonestly induces Z. Deceive करता है और इंड्यूस करता है जेड को कि तुम मेरे को ये गुड्स ऑन क्रेडिट मेरे को दे दो, बाद में मैं पे कर दूंगा, पर वो बाद में पे नहीं करता है। तो यहाँ पे ए Cheating करता है या फिर Cheating कमिट करता है। Second example, A by exhibiting to Z a false sample of an article intentionally deceives Z into believing that the article corresponds with the sample. जैसे कि मैंने आपको मूर्ति वाला एग्जाम्पल बताया, सेम एग्जाम्पल आता है। And thereby dishonestly induces Z. Dishonest intention के साथ आपको वो इंड्यूस करता है या फिर कन्विंस या फिर इंड्यूस करता है कि तुम ये प्रॉपर्टी या फिर आप ये प्रॉपर्टी खरीद लो और उसके लिए आप पे करो। तो यहाँ पे क्या होता है, Cheating होता है। अब Cheating जो है एक और type का होता है, that is CheatingByPersonation. ये आपका section 416 में डिफाइन किया गया है। ये सेक्शन क्या कहता है? ये सेक्शन कहता है a person is said to cheat by personation if he cheats by pretending to be some other person or by knowingly substituting one person for or another or representing that he or any other person is a person other than he or such other person really is. Simple सा मतलब आपको फर्स्ट टू लाइंस में आपको मिल जाएगा। इसका मतलब जो है, a person is said to cheat by personation. Cheat by personation का मतलब आता है अगर वो जो आदमी जो Cheating कमिट कर रहा है, अगर वो आदमी चीट करता है by pretending to be someone else. जैसे कि ए प्रिटेंड करता है कि मैं बी हूं और फिर चीट करता है, तो उसको हम लोग कहेंगे CheatingByPersonation. अब हम लोग आते हैं next, that is illustration. Illustration से हम लोग समझेंगे CheatingByPersonation का कंसेप्ट। तो पहला एग्जांपल है A cheats by pretending to be a certain rich banker of the same name. जैसे कि मिस्टर गुप्ता एक रिच बैंकर है, तो ए क्या करता है, ए बोलता है मैं वही मिसेस मिस्टर गुप्ता हूं जो रिच बैंकर है, तो उसके नाम से वो दूसरा काम या फिर चीट करता है। That is called CheatingByPersonation. अब सेकेंड एग्जांपल लेंगे, A cheats by pretending to be B, a person who is deceased. A बोलता है कि मैं ये मिस्टर राजू जो ऑलरेडी मर चुका है, उसके नाम पे वो कुछ ऑफेंस कमिट करता है, that is cheating. किसी को चीट करता है वो आदमी बन के जो एक्चुअली मर चुका है, उसको हम लोग कहेंगे a cheats by personation, cheating by personation. अब हम लोग पढ़ेंगे punishment, punishment for both cheating and cheating for cheating by personation. तो पहला आता है Cheating. Cheating का punishment क्या है? Cheating का punishment 417 of the Indian Penal Code में डिफाइन किया गया है। ये सेक्शन क्या कहता है? ये सेक्शन कहता है whoever cheats shall be punished with imprisonment of either description for a term which may extend to 1 year or with fine or with both. तो जो कोई भी चीट, Cheating कमिट करता है या फिर किसी से किसी को चीट करता है उसको जेल में डाल दिया जाएगा, जिसका पीरियड एक्सटेंड हो सकता है एक साल तक, या फिर उसको फाइन भरना पड़ सकता है, या फिर दोनों, that is उसको जेल में भी रहना पड़ सकता है एक साल तक के लिए, या फिर उसको फाइन भी भरना पड़ सकता है। ओके, अब हम लोग पढ़ेंगे punishment for cheating by personation. ये आपका 419 में डिफाइन किया गया है। ये सेक्शन कहता है whoever cheats by personation shall be punished with imprisonment of either description for a term which may extend to 3 years or with fine or with both. दोनों का punishment एकदम सिमिलर type है, बट अगर सिर्फ Cheating कोई कमिट करता है तो उसका punishment है कि वो एक साल तक उसको जेल में रहना पड़ सकता है, पर अगर कोई cheating by personation कमिट करता है तो उसको 3 साल तक रहना पड़ सकता है, और फाइन दोनों में कॉमन है कि उसको फाइन भरना पड़ सकता है। I hope कि आपको आज का वीडियो ऑन Cheating, उसका दो type, punishment, definition सब क्लियर है। कहीं भी डाउट आता है आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। अगर आपको वीडियो अच्छा लग रहा है या फिर अच्छा लगे तो प्रेस द लाइक बटन, नीचे आपका लाइक बटन आएगा, लाइक कर दीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों में, उन लोग को भी समझ में आ जाएगा कि Cheating क्या होता है, punishment क्या है। और साथ ही साथ रेड कलर का आपका सब्सक्राइब का बटन होगा, आप वो भी दबा दो। फॉर मोर सच वीडियोस, जो भी वीडियोस अपकमिंग वीडियोस रहेंगे सारे आप देख पाओगे। बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आपको जो भी वीडियोस है सब मिलते रहेंगे। और साथ ही साथ मैं आपको एक और चीज़ बता दूं कि मैं क्लैट का क्रैश कोर्स करा रहा हूं और उसका सारा अपडेट्स मैं दे रहा हूं। तो अगर आप लोग क्लैट देने का सोच रहे हो तो वो सारे प्लेलिस्ट का मैं लिंक दे दूंगा, और साथ, साथ ही साथ लेटेस्ट न्यूज़ जो निकला है क्लैट का, I hope आप लोग जानते ही होंगे। अगर नहीं भी जानते हो तो मैं उस, उस वीडियो का लिंक मैं आपको शेयर कर दूंगा इन द आई बटन, आप जाके देखो। तब तक के लिए बने रहिए मेरे साथ। Thank you.